आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है, जल काय का यूट्रोफिकेशन मुख्य रूप से किसकी अनुपलब्धता के कारण मछलियों को मारता है? हमारा फर्स्ट ऑप्शन है घुलित हाइड्रोजन, सेकंड है घुलित ऑक्सीजन, थर्ड है खनिज लवण और लास्ट है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। ठीक है, तो जल काय में यूट्रोफिकेशन, यूट्रोफिकेशन क्या होता है कि किसी भी जो जलाशय रहता है उस जलाशय में क्या हो जाता है, किसी जलाशय में जो पोषक तत्व रहते हैं उन पोषक तत्वों की जो मात्रा रहती है वह जब बढ़ जाती है या पोषक तत्वों से जब वह जलाशय क्या हो जाता है, समृद्ध हो जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है सुपोषण या यूट्रोफिकेशन। क्या कहा जाता है उसे? उसे सुपोषण या फिर उसे कहा जाता है यूट्रोफिकेशन। ठीक है, और इस सुपोषण की प्रक्रिया में क्या होता है कि जो जलाशय रहता है उस जलाशय में पौधे तथा जो शैवाल रहता है उसका जो विकास हो जाता है। ठीक है, इसके अलावा क्या हो जाता है कि जो जल रहते हैं उन जल में जो बायोमास रहते हैं उस बायोमास की उपस्थिति हो जाती है। ठीक है, तो बायोमास की उपस्थिति के कारण क्या हो जाता है कि उस जल में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है कि जो जल का जो पोषक तत्वों का उच्च स्तर हो गया है। ठीक है, तो क्या हो गया उसमें जो ब्लूम है वह ब्लूम पैदा हो जाता है। ठीक है, और जो सुपोषण रहता है उसमें क्या हो जाता है कि जो शैवाल है वह क्या करने लग जाती है, एक मोटी परत भी बना लेती है, यानी कि पूरा जो पानी है हमें हरा हरा दिखाई देने लग जाता है। ठीक है, तो इस सुपोषण में ऑक्सीजन रहती है उसकी कमी हो जाती है, जिसके फलस्वरूप क्या हो जाती है कि उस जल में उपस्थित जो मछली है उस मछली की मृत्यु होने लग जाती है। ठीक है, तो हमारा जो क्वेश्चन था यही कि मछली क्यों कौन मारता है, किसकी उपलब्धता कम हो जाती है। तो पहला है घुलित हाइड्रोजन, तो यह हमारे प्रश्न का सही उत्तर नहीं है। घुलित ऑक्सीजन, यह हमारे प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि ऑक्सीजन कौन यूज कर लेता है, ऑक्सीजन यूज कर लेते हैं जो बायोमास रहते हैं वह। खनिज लवण इसमें पाए जाते हैं, तो यह भी हमारे प्रश्न का सही उत्तर नहीं है। और लास्ट है उपरोक्त में से कोई नहीं, तो यह भी हमारे प्रश्न का सही उत्तर नहीं है। आशा है कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।